Hello my lovely student, this is Meenakshi Varshney. Uh, welcome back to my channel Smart Classes with Meenakshi Varshney. Today I am going to start with chapter eight quadrilaterals. तो आइए हम अपने इस चैप्टर के बारे में पढ़ते हैं, क्वाड्रिलेटरल होता क्या है। इस चैप्टर को समझने से पहले ये समझना पड़ेगा कि ये टॉपिक आया कहाँ से। तो आइए मैं आपको समझाती हूँ। ये आपका जो टॉपिक आया वो आया पॉलीगॉन से। हमें ये समझना पड़ेगा कि पॉलीगॉन होता क्या है। पॉलीगॉन होता है कोई भी एक ऐसा क्लोज्ड फिगर जिसमें more than two line segments हो। जस्ट लाइक आप ये देख सकते हैं, इसे देख सकते हैं, ये सारे क्लोज्ड फिगर हैं, इसमें दो से ज़्यादा लाइन सेगमेंट है। इसमें one two three, one two three four, ये सर्कल को छोड़कर। क्यों? क्योंकि इसमें कोई भी लाइन सेगमेंट नहीं है। तो ये सारे फिगर्स क्या होते हैं आपके पॉलीगॉन्स। इसी में से ही आपका ये जो उठाया गया है जिसमें फोर साइड है उसे आप क्वाड्रिलेटरल कहते हैं, क्वाड्रिलेटरल। ओके सर, तो आइए अब हम समझते हैं अपने क्वाड्रिलेटरल के बारे में, जो हमारे चैप्टर का नेम है। सबसे पहले हम इसी को समझते हैं। ये थोड़ा सूख गया है, इस वजह से इस तरीके से हो रहा है ये। चलिए आइए, क्वाड्रिलेटरल। क्वाड्रिलेटरल होता क्या है? अभी जैसे मैंने आपको बताया, कोई भी एक ऐसा फिगर जिसमें फोर साइड हो, ये क्वाड्रिलेटरल है। अच्छा, क्वाड्रिलेटरल में ये भी आता है कि क्वाड्रिलेटरल के एंगल का सम कितना होता है। बहुत सारी चीज़ें आती हैं अभी क्वाड्रिलेटरल्स में। तो पहले मैं आपको एंगल सम प्रॉपर्टी बताऊंगी। Angle sum property of quadrilateral, quadrilaterals. Okay now कैसा भी एक फिगर ले लो, अभी मैं इसके टाइप्स बताऊंगी क्वाड्रिलेटरल के। आप एक कैसा भी फिगर ले लिया, मुझे नहीं पता आ, कि ट्रेपिजियम है, स्क्वायर है या रेक्टेंगल है, तो मैंने कोई भी फिगर ले लिया, इसमें ये बनाया है डायगोनल। अब आपको डायगोनल भी पता होना चाहिए, हालांकि ये नाइन्थ स्टैंडर्ड का है तो आपको पता ही होना चाहिए डायगोनल होता क्या है, लेकिन फिर भी मैं यहाँ रिपीट कर दे रही हूँ। जो अपोजिट टू वर्टिसेस को मीट करता है एक ऐसी लाइन, वो आपकी क्या कहती है, डायगोनल। तो चलिए यहाँ पे मैं नेमिंग कर दे रही हूँ, One two three four, इसे दे देना फाइव और ये हो गया आपका सिक्स। ओके, तो चलिए आप सबसे पहले हम बात करेंगे in triangle A B D, A B D. जैसा कि आप सबको पता है कि ट्रायंगल के एंगल्स का सम कितना होता है, वन एटी। तो भाई यहाँ पे करते हैं, तो चलिए मैं लिख सकती हूँ उसे एंगल फाइव, ये मेरा ट्रायंगल है ये वाला, ये तो आप इसे कह सकते हैं five four one, angle five angle four plus angle one, इसका सम कितना हुआ वन एटी। डिग्री को लगाना मत भूलिएगा, छोटे छोटे बहुत चीज़ हैं जो कि बच्चे ज़्यादातर मिस्टेक करते हैं। Now equation इसे मान लीजिए आप फर्स्ट, फिर से लीजिए आप in triangle B C D, triangle B C D, जिसमें एंगल कौन से आ रहे हैं आपके, angle two, angle three, sorry angle three और एंगल ये है मेरा सिक्स, इसका भी सम वन एटी होगा। Equation second. Now adding equation first and second, दोनों इक्वेशंस को आप ऐड करिए। तो चलिए एंगल फर्स्ट वाली को लिखते हैं five, angle four, angle one plus ये सेकंड वाली इक्वेशन थी मेरी, angle two, angle three plus angle six equals to right hand side का one eighty plus one eighty. इसमें आप क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड में ऐड करते हैं, राइट हैंड साइड को राइट हैंड साइड में। आइए अच्छा अब आप एक चीज़ बताइए, क्या इस एंगल फाइव को मैं ए लिख सकती हूँ, एंगल ए? आइए टू और वन इसे हम डी लिख सकते हैं, टू और वन, ठीक है जी। इसे मैं क्या लिख दे रही हूँ, angle D. Now angle four और थ्री, एंगल फोर और एंगल थ्री, ये जो आपको दिख रहा है मैं आपको थोड़ा ये हाईलाइट कर दे रही हूँ, एंगल फोर और एंगल थ्री, इसे हम लिख सकते हैं अपना एंगल बी प्लस सिक्स का तो मेरा है ही एक अकेला एंगल सी। ऐड करिए भाई, कितना आया थ्री सिक्सटी। तो हमने बता दिया angle A B C D, चारों एंगल्स का सम जो होता है वो कितना होता है थ्री सिक्सटी। तो ये रहा मेरा angle sum property of quadrilaterals. अब अगली हम वीडियो में पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ क्वाड्रिलेटरल, इसके डायगोनल्स के बारे में, ये सारी चीज़ें हम अपने अगली वीडियो में रखेंगे। Thank you.